जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगा। सबसे पहली इंफॉर्मेशन है, रक्षा मंत्री ने 23 नए sainik स्कूलों को मंजूरी दी है, यानी कुछ sainik स्कूल खोले जाएंगे जिसमें भूतपूर्व सैनिकों के बच्चे और जो सर्विंग एम्प्लॉय है उनके बच्चे पढ़ सकेंगे। तो दोस्तों, इसमें छठी कक्षा से शुरू होने वाले ये sainik स्कूल गैर सरकारी संगठनों, निजी स्कूलों और राज्य सरकारों के साथ साझेदारी क्रमबद्ध तरीके से खोले जाएंगे। इन स्कूलों को 100 नए sainik स्कूल स्थापित करने की सरकार की पहल के तहत मंजूरी दी है। दोस्तों, ये बहुत अच्छा कदम है रक्षा मंत्री जी का कि ये स्कूल खोल रहे हैं जिसमें भूतपूर्व sainik और सर्विंग एम्प्लॉय के बच्चे पढ़ेंगे। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। दोस्तों, एक लेटर निकला था department of pension and pensioner welfare की तरफ से। इसमें यही बताया गया है कि जो कम्यूटेशन अमाउंट है, जो कम्यूटेट वैल्यू है, वो फैमिली pension में से नहीं काटी जाएगी। अगर कोई डिपार्टमेंट या फिर PCDA, Sparsh, bank family pension में से कम्यूटेशन काटा जाता है तो उन पे जुर्माना लगाया जाएगा। और दोस्तों, अगर फैमिली पेंशनर में से कम्यूटेट अमाउंट माइनस किया जा रहा है, उनकी pension में से काटा जा रहा है, तो फिर फैमिली मेंबर ये वाला लेटर दिखा सकते हैं अपने पीडीए को जो pension दे रहा है। तो फैमिली pension में से कम्यूट अमाउंट नहीं काटा जाएगा। जब तक पेंशनर जिंदा है तब तक पेंशनर की ही pension में से कम्यूट अमाउंट माइनस किया जाता है 15 साल तक। अगर बीच में पेंशनर की डेथ हो जाती है तो उसके बाद जब फैमिली pension स्टार्ट होती है तो फैमिली pension में से कम्यूट अमाउंट नहीं काटा जाता, family pension, full family pension दी जाती है। तो इस लेटर में यही लिखा था। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। दोस्तों, फिर एक ग्रांट है, एजुकेशन ग्रांट है रक्षा मंत्री ex serviceman welfare fund की तरफ से, जो केंद्रीय sainik बोर्ड प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों, इसमें एक एप्लीकेशन है जिसकी लास्ट डेट है 30 सितंबर 2023। तो 30 सितंबर 2023 से पहले पहले या फिर 30 सितंबर 2023 तक आप एप्लीकेशन फॉर्म भर के अपने केंद्रीय sainik बोर्ड को दे सकते हैं। उसके बेस पर एजुकेशन ग्रांट मिलती है। तो जिनके बच्चे क्लास 1 से लेके 9 तक या फिर 11th क्लास में हैं तो उस तरीके से उनको एजुकेशन ग्रांट मिलनी है। तो दोस्तों, ये एप्लीकेशन निकल रखी थी जिसके बेस पर ये एजुकेशन ग्रांट मिलेगी रक्षा मंत्री ex serviceman welfare fund की तरफ से। तो इसके लिए आप अपने केंद्रीय sainik बोर्ड से कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर वहां जाकर भी आप एप्लीकेशन ले सकते हैं। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ।
फिर दोस्तों इकोनॉमिक्स टाइम की तरफ से ये खबर निकली है life certificate को लेके, यानी इन्होंने भी एक नोटिफिकेशन जारी किया है, पेंशनर को सचेत किया है, एक वार्निंग दी है कि आप अपना life certificate 30 नवंबर से पहले पहले सबमिट कर दीजिए, ताकि आपकी जो pension है वो कंटिन्यू रूप से चलती रहे, pension में कोई रुकावट ना आए। तो इन्होंने भी डेडलाइन दी है 30 नवंबर की, चाहे आप स्पर्श के थ्रू pension ले रहे हो या फिर बैंक के थ्रू pension ले रहे हो। जो स्पर्श के थ्रू pension ले रहे हैं वो अपनी ड्यू डेट देखें और उसके अकॉर्डिंग अपना life certificate सबमिट करें, चाहे वो खुद पेंशनर हो या फिर फैमिली पेंशनर हो। तो 30 नवंबर की यहाँ पे गाइडलाइन दी है। तो इन्होंने भी एक नोटिफिकेशन जारी किया था, एक ट्वीट किया था इकोनॉमिक्स टाइम की तरफ से कि पेंशनर सचेत रहें, टाइम पर अपना life certificate सबमिट कर सके। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। दोस्तों फिर एक ये न्यूज आई थी हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में, जिसमें D.A को लेकर एक खबर आई है कि 4% बड़ा D.A दशहरा से पहले मिलेगा एरियर। किसके लिए खुशखबरी? दोस्तों अभी D.A पे कोई कैबिनेट अप्रूवल नहीं आई है, तो तमाम तरीके के जो न्यूज़पेपर है उसमें अलग-अलग खबर मिलेगी कि 3% बढ़ेगा, 4% बढ़ेगा, 5% बढ़ेगा, लेकिन हमें सिर्फ वेट करना है कैबिनेट अप्रूवल का, जो सितंबर में या फिर अक्टूबर में हो सकती है। तो कैबिनेट अप्रूवल से ही हमें पता लगेगा कि जुलाई 2023 से कितना परसेंट डीएडीआर बढ़ेगा, क्योंकि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के आधार पे, आंकड़ों के आधार पे 4% ही बढ़ रहा है, यानी 42 से 46% होने की उम्मीद है। लेकिन फाइनल हमें पता लगेगा कैबिनेट अप्रूवल में। और इस न्यूज़पेपर में लिखा है कि 3% हो सकता है। और दोस्तों ये इन्होंने बताया है कि जिस तरीके से पहले जो पीटीआई ने ऑल इंडिया रेलवे मैन फेडरेशन के महासचिव शिवा गोपाला मिश्रा जी के हवाले से कहा था कि शायद भारत सरकार 3% ही डीएडीआर बढ़ाए, तो फिर से ये खबर उछली है हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ वेट करेंगे कैबिनेट अप्रूवल का। जब कैबिनेट अप्रूवल हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली हमें पता लग जाएगा कितना परसेंट डीएडीआर बढ़ रहा है जुलाई 2023 से, और आंकड़ों के बेस पर 4% डीएडीआर बढ़ना है आपका। तो दोस्तों इन खबरों पे हम बिलीव नहीं कर सकते जो इधर उधर से आती है, इसलिए हमें कैबिनेट अप्रूवल की फाइनल अप्रूवल तक वेट करना है। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों राहुल गांधी जी की स्पीच है जवानों के प्रति OROP पे, पहले आप ये video देखें।
वन रैंक वन pension में ऑफिसर्स को ज़्यादा फायदा मिला और जो हमारे जवान हैं उनको कम फायदा मिला, मगर शायद OROP ज़्यादा जवान को चाहिए होता है, मतलब उसके लिए ज़्यादा ज़रूरी है कि ऑफिसर के लिए, और एंड में लड़ता तो जवान है।
अफसर लड़ता है मगर जवान मतलब हजारों में जाके लड़ता है।
तो दोस्तों, आपने ये video देखा जिसमें राहुल गांधी जी बता रहे हैं कि OROP किसके लिए, OROP में ऑफिसर्स को ज्यादा फायदा मिल गया बल्कि जवानों को कुछ नहीं मिला। तो दोस्तों, मैं इनसे यही गुजारिश करूंगा कि आप भी जवानों के लिए कुछ करें, आप भी मांग पत्र या जो भी मांगे हैं वो भी आप भारत सरकार तक पहुंचाएं, लिखित में या फिर मौखिक रूप में, ताकि जवानों का कुछ भला हो। क्योंकि खाली बोलने से कुछ नहीं होगा, कुछ करके दिखाना पड़ेगा। अगर आप स्पीच दे रहे हैं, आपको पता है कि OROP किसके लिए है, किसका हक किसको मिलना चाहिए, वन रैंक वन pension का असली हकदार कौन है, तो इसके लिए मैं इनसे आग्रह करूंगा कि आप कुछ करके दिखाएं। जो आप बता रहे हैं वो आप लिखित रूप में भारत सरकार के सामने प्रेजेंट करें, बताएं उन्हें, और इसके बेस पर अगर कुछ अच्छा हो तो जवानों के लिए बहुत कुछ हो सकता है। लेकिन इन्हें भी पता है कि असली OROP या फिर OROP किसके लिए है, किसके अकॉर्डिंग कौन फायदा ले गया वन रैंक वन pension का, इन्हें भी पता है, तभी ये बता रहे हैं। तो दोस्तों, आप क्या समझते हैं, आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। और मैं तो यही चाहता हूं कि जो भी कुछ काम हो वो जवानों के हक में हो, चाहे कोई भी करे वो, क्योंकि दोस्तों मेरा कंसल्ट किसी राजनीतिक पार्टी से नहीं होता है। जो जवानों के लिए काम करेगा, जो उनकी हेल्प करेगा, हम उसी के साथ हैं, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे कोई दूसरा आदमी हो। जो जवानों के हित में काम करेगा, जो उनकी भलाई का काम करेगा, हम उसी के साथ हैं। हम कोई रूलिंग पार्टी या फिर राजनीतिक पार्टी के सपोर्ट पे नहीं रहते हैं, हम बिल्कुल अलग हटके चलते हैं। और हम ये उम्मीद करते हैं कि जो ये बता रहे हैं इसका असर भारत सरकार पे पड़े और ये भी जवानों की मांगों को लेकर भारत सरकार के सामने कुछ रखें ताकि कुछ अच्छा रिस्पॉन्स निकल के आए। तो दोस्तों, ये कुछ चीजें मैंने आपके सामने डिस्कस करी। आप इस video को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। Video आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.